हाई फ्रेंच मैं आर्ती आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत श्वागत है फ्रेंच आज का जो वीटियो है निटका है और इसमें हम पेपर वन ले रहे हैं और जिसमें हम आज पढ़ेंगे सिक्षण अभिवरित और सिक्षण अभिवरित के अंतरगत हम सहायक सामगरी यानि teaching ads very important ही आपका content है क्योंकि जब आप स्टुटेंट को पढ़ाते हैं तो उनमें सबसे इंपोर्टेंट सी होती है किस मेथड से पढ़ाएंगे और मेथड के साथ में मेथड में कौन सी विदिया आप यूज करेंगे कौन सी सहायक सामगरी आप यूज कर कर लीजिए और आपसे बुजारे से कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से सेर करें चलिए फिर देखते हैं सिख्छर साहायक सामगरी के बारे में पढ़ते हैं समझते हैं लीकिन यहां भी हम आपको बता दें कि as a teacher की रूप में teaching ads हो होते very important होते हैं क्योंकि अध्यापन क दौरान पाठ सामगरी को समझाते समय सिख्षक जिन जिन सामगरी का प्रयोग करता है teaching ads होते क्या हैं तो जब एक teacher अपनी class में student को पढ़ाता है तो उस समय पढ़ाते वक्त जिन जिन सामगरी का उपयोग करता है वो सहायक सामगरी कहलाती है ठीक है ना क्या कहलाती है सहायक सामगरीद कहलाती हैं किन्तो आधुनिक सिक्षा प्रणानी में सहायक सामगरी के संबंद में कई नवाचार हुए हैं जिनकी सहाता से अध्यान को रोचा को प्रभापूर्ण बनाया सकता है नवाचार का मतलब बहुत सारे ऐसे विसकार हुए हैं बहुत सारी नहीं नहीं से सीखते हैं वह जो घ्यान होता है वह हम आगे भी लंबे समय तक उसको याद रख सकते हैं सहायक सामगरी के प्रयोक के समय सिक्षण भी अपने अध्यापन के प्रतुशाहित रहता है और परिणाम सरुक्षा का जो बात वरण होता है सदर सकारात्मक बना रहता है यहां प सवनेंद्री संबेदनाओं के द्वारा आगे बढ़ाया जा सके सिक्षर सामगरी कहलाती है तो यानि कि ऐसा एक मेथड जब क्लास में पढ़ा रहे हो और जिसके माध्यम से बच्चे जागरित हों जिसके माध्यम से बच्चे थोड़ा उसमें इंट्रेस्ट ले ठीक है और उ फोने की समझने की समता हैं वोतिि उनको बढ़ाया जाए वही सिक्षर सामगरी कहलाती है १ी है जो पर क्रिएट होता है वो इसी से क्रिएट होता है तो चलिए यहां पर देखते हैं कि सिच्छर सहाइट सामगरियों के प्रकार कौन-कौन से होते हैं बेरी इंपॉर्टेंट यह आपका है और एक्जाम में से से आपके कोशन पूछे भी जाते हैं इस कि सिच्छर सहाइट समगरिये कौन सी है तो दाखिए तक्निकी के अथार पर सबसे पहले आपका साफट बयर आता है औरसाफट बयर में क्या क्या चीजिज़े आती यह यह थो इंपॉर्टेंट हो जाता है ना तो देखें, software में चित्र जो होते हैं, graph, chart, पुस्तक, man, चित्र जो होते हैं, software के अंतरगत आते हैं और hardware में जो है, इसके अंतरगत, radio, television, record player, endoscope और projector, very very important यह हैं आपके epidoscope और projector इत्यादी आते हैं, very very important आपके यह हैं, इस में से 100% player और epidoscope के बारे में पूछा जाता है कि स्रफन के अंतरगत आता है, देखें की स्रफन के अंतरगत अतरगत के प्रकार की बात करते हैं, यहां पे स्रब शाधन होते हैं द्रिश शाधन होते हैं स्रब शाधन के अंतरगत देखते हैं कि स्रब शाधन के अंतरगत क्या क्या आता है तो देखें रेडियो टेप रिकारडर ग्रामोफोन या लिंग्वाफोन स्रब का मतलब ही होता है सुनना तो जिसी सिर्फ हम सुनते ह कान से ठीक है ना सिसे हम सुन सकते हैं देख नहीं सकते हैं तो रेडियो को सुनते हैं टेप्रिकाइडर सुनते हैं ग्रामोफोन लिंग्वाफोन को सुनते हैं इसी तरह से दृष्ट शाधन जिसे हम देख सकते हैं देख के हम पढ़ते हैं स्रभ शाधन और जिस सहाय सामगरी कि जिस सामगरी को हम देख के पढ़ते हैं वो दृष्ट शाधन के अंतरगत आएगा इसे चाट को हम देखते हैं मानचित्र हो गया प्रतिमान हो गया फिल्मिस्ट्री प्रोजेक्टर हो गया ग्राप्स हो गया यह क्या हो गई इन्हें हम देख के क्या करते हैं पढ़ते हैं तो यह क्या हो जाएंगी दृष्ट शाधन के अंतरगत आ जाएंगी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है चित्रेवम रेखा चित्र हो गया पत्र पत्र काय हो गई और फ्लेस कार्ड्स हो गई यह किसके अंतरगत आते हैं दृष्ट शाधन के अंतरगत आते हैं क्योंकि हम देख इसमें देखते भी और पड़ते भी हैं समाचार हो गया टेली वीजन हो गया स्याम पट्टो हो गया बास्तुइक पदार्थ हो गया ठीक है ना यह सबी चीजे स्रब दिश्रादन के अंतरगत आजाएंगी शमभा सामगरी हो गई तो कोश्चन जेनली आप किसी से क्रियेट हो समझाएंगे रहें स्रब्राइड बशात ग्राइон करते हैं तो दार्न के रेडीयot टेप डिकार लाग्राम ःत्याद जो गए आज कल के स्मार्ट फोन में लगवक सभी सरभ बशादन को आख मिशाद कर लिया है तो यह सभी सरभ बशादन के अंतरगत आते हैं ठीक है ना तो यह जो होते हैं यह एक तरह से काल्पिनिक शक्ति को देप्त करती है ठीक है ना क्योंकि शुनती है इसमें से सुना जा सकता है तो रेडियो दो कि क्या है रेडियो महत पुरूपकरण होता है और यह प्लाचीन काल से चला रहा है खास तो अगर हम ग्रामी अंचल की बात करते हैं वहां पर आज कल रेडियो ही उनका एक साथ ही बना हुआ है समचार के लिए सभी चीजों के लिए ठीक है अनुत यहां प क chili 37 में रेडियो पर चुल प्रेशान सबसे पहले कल्कत्ता रेडियो इस्टेशन पर किया गया था क्योंकि यहां पे थोड़ा सी मियोर इंपोर्न सकता क्या पर स्कूल्परसार利म की बात चल रही है तो उस्कूल प्रसार और सबसे पहले परेउग आइन्टकत्ता रेडियो बन गई और अब बर्श अनुशन तामन में विवीद भारती की शुरुवात हुई थी तो विवीद भारती की शुरुवात का विवी तो 1957 में हुई थी यह स्थोड़े जो आप हैं इनको आपको याद रखना होगा ओके टेप रिकारडर के माध्यम से किसी प्रकार के जो प्र करता है बेरी बेरी इंपोर्टेंट है ठीक है ग्रामो फोन लिगवा फोन यह रेडियो की भात ही होते हैं प्राचिनकाल में यही फोन चला करते थे अब द्रिश्क शाधन का द्रिश्चकार्थ होता है देखना तो इनका प्रयोग है इसका मतलब यह हुआ कि यह साधन जिन असवरिया के बच्चों को प्ढ़ाया जाता है बच्चे उनको देखते हैं और पढ़ते हैं ठीक है अग्रिश्च शाहलिक सामगरी के अंतरगत क्या क्या प्रैप क्या इक चाहर्ट हो गया चार्ट में नीकी बघ्री स्हसuw घाया सकता है नं कीज़ाव हो गया और मांशित् को बताने के लिए पर्रे बनात के आइंगों मांचितर किया जाता है ठीक है क्षत्र एक वोटे रिकसर होते हैं तो समभु नहीं हो पाता है तो उसमें क्या करते हैं मांचिटर ने जैसे के हमने बता दे कलकत्ता में एक बिल्डिंग है लेकिन विश्बिल्डिंग को हम कैसे दिखाएंगे तो हम प्रतिवार मोर्डल की दोरा दिखा सकते हैं ताजमहल दिखाकी मोर्डलम में पर शonentरूमिलते जेकल एनकांते और जंदकाइब पर श только 1 मizations प्रोजेक्טर के माध्यम से देखा जाता है जरुगी लिए प्रोजेक्टर करते हैं, यहां पे पढ़ती है इस fair जिख्यों से प्रोजेक्टर के रोप में फिल्म फिल्म है, तृई यह दृष्य शटन क kraan की वाथ करते हैं, थोड़ हो Maybe it Ya weekly THE यहां पे इतना इंपॉर्टन नहीं है जितना कि यहां पे स्रभ बद्रिश्ट कुछ जो साधन है वो कौन-कौन से हैं मल्ती मीडिया हो गया एक से अधिक साधनों का स्योजन एक साथ कई रूपों में हम कर सकते हैं यहां पे चिज़ समाचार पत्र हो गया टेली वीजन हो गया स्यामपट प्रयोग तो स्कूलों में 100% किया ही जाता है अब कहीं कहीं पे तो आज कल जो है प्रोजेक्टर के मादम से भी पढ़ाया जाता है स्यामपट तो पुराने टाइम से चला आ रहा है ग्रामेर विद्यालों में भी स्यामपट का प्रयोग किया जाता है देखा जाता है ठीके तो स्याब पडियानिया स्यामपट कई प्रयोग को जाता है चॉक बीके लगड़ी के इस है यह वर ऐवग वस्तुएं एक महात्पूर्ण होती हैं यहां पे बास्तिक पदार, शमभाज सामगरी, हलांक यहां पे जो भी इंपोर्टेंट आपका है, प्रदर्शन बोर्ड, इसकी स्यामपट, चाक बोर्ड, सफेध बोर्ड, बुलेटिन बोर्ड, फलालेन बोर्ड यह सभी जो होते हैं पतलासन बोड के अंतरगत आते हैं यह सब भी सामगरी थीज आप अंगर सहांगरी को आप से कुछा पूचाता है कि दिलुकिति मैं से कौन सी गत्वी सामगरी सामगरी के अंतरगत आती या नहीं आती है एक्टिविटी एड्स के अंत्रगद के छेत्रवन बेरी इंपॉर्टेंट होता है जब तक यदि हम पर्यवन के बारे में बच्चों को पढ़ा रहे हैं और जब तक हम बच्चों को वहां ले की नहीं जाएंगे तो बच्चों के समझ में नहीं आएगा लेकिन जैसे हम उनको जाके दिखाके पढ़ाना ही क्या कहलाता है प्रत्यक्षे ब्रहवन कहलाता है ठीक गर चेत childcare हो गयान रीव चीजे आपकि नतर गया रहता है जो बेरी बेरी important है यहां पर कुछ इस्टा चीजे दी हुई आप देख लिज्जेगा प्रभावित करने वाले कारा की बहुत सारे होते हैं लेकिन जितना important होता है आपका सहाइशिक्षक सामगरी कौन कौन सी होती है और जो सहाइशिक्षक सामगरी होती है उसे समबंदित question यहां पर पूछे जाते हैं तो इस वीडियो कैसा लगा जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और नेस्ट वीडियो को बेट करिएगा जिसमें हम आपको बताएंगे इसके इंपर्टन 10CQ लेके आएंगे और उसमें हम आपको बारे डिटेल से समझाएंगे तो